आज मैं आप लोगों को एक ऐसे इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर के बारे में बताने वाला हूं
जिसे खरीदने में इतना पैसा लगेगा
कि उतने में आपको
एक नेक्सन ईवी कार खरीद सकते हैं। जी हाँ,
तो आप लोग यही सोचते होंगे कि वो कौन सा इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर है भाई।
तो चलिए मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ कि वो कौन सा इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर है।
आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं B M W C E zero four electronic scooter के बारे में।
तो ये जर्मनी की कंपनी है, ये भारत में लॉन्च हो चुकी है। लुक और डिजाइन के मामले में अब तक के जितने इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर मौजूद हैं उन सबसे एकदम बिल्कुल अलग है।
आकर्षक लुक और दमदार बैटरी पैक से लैस है।
इस इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर की कीमत है चौदह लाख नब्बे हजार रुपया, शोरूम कीमत से तय की गई है। जाहिर है ये देश का सबसे महंगा इलेक्ट्रिक स्कूटर है और इसकी कीमत में आप नेक्सन ईवी जैसी इलेक्ट्रॉनिक कार खरीद सकते हैं। नेक्सन ईवी की कीमत है चौदह लाख उनचास हजार रुपए। बहरहाल कंपनी ने इस स्कूटर में आठ पॉइंट पाँच किलो वाट हावर्स की क्षमता का बैटरी पैक दिया है, जो सिंगल चार्ज में एक सौ तीस किमी की ड्राइविंग रेंज देता है। इसमें liquid cooled permanent magnet electric motor दिया है, जो बयालीस एच पी पावर और बासठ एन एम का टार्क जनरेट करता है। कंपनी का दावा है कि ये स्कूटर महज दो पॉइंट छह सेकंड में जीरो से लेकर पचास किमी घंटा की रफ्तार पकड़ने में सक्षम है। इसकी टॉप स्पीड है एक सौ बीस किमी प्रति घंटा है। अब आइए हम इसके चार्जिंग के बारे में भी आपको बता देते हैं। अगर आप इस स्कूटर को खरीदते हैं तो इसके साथ दो चार्जर आपको दिया जाएगा। पहला है दो पॉइंट तीन किलोवाट का, जिसे बतौर स्टैंड दिया जा रहा है, और दूसरा है छह पॉइंट नौ किलोवाट का वैकल्पिक चार्जर। बी एम डब्ल्यू का दावा है कि इस इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर को स्टैंड चार्जर से चार्ज करने पे तकरीबन चार घंटे बीस मिनट का समय लगता है। वहीं दूसरा चार्जर छह पॉइंट नौ किलोवाट का है, वो बड़ा चार्जर है और स्कूटर की बैटरी को महज एक घंटा चालीस मिनट में ही चार्ज कर देगा। अब आइए हम आपको बताते हैं इसके फीचर्स के बारे में। B M W C E zero four electronic scooter के फीचर्स के बारे में हम बात करते हैं। फीचर्स में है इसके all L E D lighting, compatible दस पॉइंट दो पाँच इंची का, three riding mode, eco rain road, anti lock braking system, A B S switchable traction control, man stand और रिवर्स मोड जैसे जैसे फीचर्स बतौर स्टैंड दिए गए हैं। इसमें आपको स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए C type U S B port भी दिया गया है। इसमें एक वेंटिलेटेड स्टोरेज कंपार्टमेंट मिलता है और साथ ही में एक एक डेडिकेटेड लाइट के साथ साइड माउंटेड स्टोरेज कंपार्टमेंट भी दिया गया है। इस इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और पिछले हिस्से में एक अपसेट मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया है। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो इसके सामने की तरफ ट्विन दो सौ पैंसठ मिमी का डिस्क ब्रेक दिया गया है और पीछे की तरफ सिंगल पिस्टन एक्सियल और कैलिपर के साथ दो सौ पैंसठ मिमी का डिस्क ब्रेक मिलता है। इस स्कूटर में पंद्रह इंची का व्हील दिया गया है। कंपनी का कहना है कि इसकी सीट की ऊंचाई सात सौ अस्सी मिमी की है, जो कि छोटा हाइट वालों के लिए भी बेहतर है। वही इसका कुल वजन है दो सौ इकतीस किलोग्राम। ये स्कूटर ब्लू और व्हाइट कलर में पेश किया गया है दोस्तों, व्हाइट कलर में उपलब्ध है। और जैसे मैंने आपको बताया B M W C E zero four electronic scooter के बारे में, तो इसी तरह की इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की अगर जानकारी प्राप्त करना है तो ev gyani baba YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, जय माता दी।